स्टूडेंट प्रीविएस वीडियो में मैंने आपको पैसेज दिये थे जिससे आपको अपने कोशन आंसर कंप्रीट करने थे आज मैं आपको नाइन चेप्टर का सेकंड पैसेज दे रही हूँ और टैन चेप्टर का भी एक सेकंड पैसेज दे रही हूँ यानि कि आपको प पैसेज को अच्छी तरह से केरफुली रीड करना है और रीड करने के बाद में आपको जो ये कॉशन आंसर इसको पूरी तरह से रीड करना है ये बिग पैसेज है इसको अच्छी तरह से रीड करना है इसकी हिंदी को अच्छी तरह से समझ नहीं है और उसके बाद में जो ये question answer है इनको आप इनके answer भी नीचे लिखे हुए है same to same आपको ऐसे question पढ़ना है पर question के answer directly करने से पहले आपको खुद को search करना है paragraph के अंदर से कि ये question दिया हुआ है who had become a soldier तो आपको इसको बहिए कौन soldier कौन था कौन बना था तो आपको बताना है कि कौन बना था आपको paragraph में से search करना है कि इसका answer में paragraph में से कैसे search करते हैं तो आपको search करके फिर अपनी rough copy में लिखना है फिर इसके answer से मेच करना है कि आपने जो लिखा वो सही है या नहीं है इस तरह से आपको paragraph से question से answer बनाने में practice हो जाएगी ओके, ये next question है 5 number तक का है, ये सारे answers है आपके साथ में, इस तरह से आपको complete करना है उसके बाद में आपका ये next passage है, passage number 4, इसको भी आपको carefully read करना है, और उसके बाद में इसके जो question answer है ये, इसको भी आपको completely फिर लिखोगे, फिर manage करोगे कि आपने जो answer लिखा, वो इस answer sheet से बिल्कुल मिलता जूलता है या नहीं है इस तरह से आपको अपना पूरा work complete करना है, इन्हें learn करना है इस तरह से आपकी practice हो जाएगी अपने passage में से question answer बनाने की, ओके, तो student आपको इस तरह से अपना revision work complete करते हुए practice करनी है, rough copy में भी करनी है और सारा work आपको fair notebook में भी करना है, ओके, इसका PDF में आपको send कर दूँगी ताकि आपको ये पूरी अच्छी तरह से और भी दिख जाए, ओके thank you so much, have a nice day